करोडों की मालकिन है अनुष्का अपने ड्राइवर को ही गिफ्ट की थी 12 लाग की कार फिल्म बाहु भली से लोगों की दिलों पर राज करने वाली एक ट्रेस अनुष्का शेटी का असली नाम स्वीटी शेटी है करनाटक में जन्मी अनुष्का साउथ फिल्म इंडिस्ट्री की सबसे महनगी एक ट्रेस है फिल्म बाहु भली में अनुष्का ने देवसेन का किरदार निभाया था जिससे वे रातों रात फिमस हो गई आज वह किसी पहचान की महताज नहीं है अकसर अपनी एक्टिंग वह खूबसूरती के लिए अनुष्का लाइम लाइट में बनी रहती है लेकिन कमाई में भी वे किसी से पीछे नहीं है खबरों की माने तो अनुष्का 22 मिलियन डॉलर करीब 140 करोर रुपे की प्रॉपटी की माल किन है एक फिल्म के लिए लेती हैं 5 करोर खबरों के मताबिक हैदरबाद के पौश इलाके जुबली हिल्स में स्थित वुड्स अपार्टमेंट के छेवा फ्लोर पर अनुष्का का अलिशान घर है अनुष्का एक फिल्म के लिए करीब 4 से 5 करोर रुपे लेती है अनुष्का को कारों का भी काफी शौक है उनके पास लगजरी कारों की कलैक्शन है जिसमें BMW 6, Audi A6, Audi Q5 और Toyota Corolla शामिल है फिल्मों के अलावा अनुष्का एड्स से भी अच्छी कमाई करती है अनुष्का MBS Jewelers, The Chennai Silk, Intex Mobile, Colgate Active Salt और Dabar Avla जैसे ब्रांड के विग्यापन करती है अनुष्का काफी दरियादिल है उन्होंने एक बार अपने ड्राइवर को 12 लाक रुपे की कार गिफ्ट की थी एक नजर अनुष्का के करियर पर डाले तो जब उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन पूरी की तो उन्हें तेलगू फिल्म सुपर्प का ओफर मिला इस फिल्म से उनका एक्टिंग करियर शुरू हुआ इस फिल्म में उनके साथ नागार जुन और आया शाटा क्या जैसे बड़े सितारे लीड रोल में थे इस फिल्म में अनुष्का सपोर्टिंग रोल में नजर आही थी प्रभास के साथ जुट चुका है नाम लव लाइफ की बात करें तो अनुष्का शेटी का नाम मशूर डायरेक्टर कुश के साथ जुट चुका है अनुष्का और प्रभास के अप्रभास के खबरे भी सुनने को मिली कहा दाता है कि फिल्म बाहु बली की शुटिंग के दौरान ही दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे थे अफेयर की खबरों के बीच अनुष्का ने प्रभास से अपने रिष्टे को लेकर खुलासा किया था अनुष्का ने कहा था कि प्रभास के साथ उनकी दोस्ती ऐसी है कि वो सुबहग तीन बजे भी बात कर सकते हैं एक इंटर्वियू में अनुष्का शेटी ने कहा था मैं प्रभास को पिछले 15 सालों से जानती हूँ और वे मेरे ऐसे दोस्त हैं जिनसे मैं सुबह तीन बजे बात कर सकती हूँ हम आम और पर जुड़े हुए हैं क्यूंकि हम दोनों शदी शुदा नहीं हैं और अन स्क्रीन हमारी अच्छी जोड़ी है अगर हमारे बीच कुछ भी ऐसा होता तो अब तक पता चल जाता हम दोनों एक ही तरह के हैं जो अपनी भावनाओं को नहीं चिपाते खबरें तो यह भी सुनने को मिली की अनिशका किसी क्रिकेटर को डेट कर रही हैं और शादी भी करने वाली हैं लेकिन एक ट्रेस ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी